Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे अपना modern trends in Indian art. इसके अंदर आपको तीन टॉपिक पढ़ने हैं, paintings, ग्राफिक प्रिंट्स और स्कल्पचर्स। पेंटिंग आपके पास फाइव है, ग्राफिक प्रिंट्स भी फाइव है और स्कल्पचर्स भी फाइव है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपनी paintings को। तो इस टॉपिक से जनरली बच्चों को डर लगता है, तो हम ऐसे कोशिश करेंगे कि हम बिल्कुल इजी मेथड से भी पढ़े और आपको अच्छे से याद भी हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम paintings में जो भी आपकी पेंटिंग है उससे ऊपर आपको स्टार्टिंग में किस तरह से अपनी पेंटिंग को लिखना है, नेम आपको उसका मेंशन करना है, फिर आपको लिखना है उसे आर्टिस्ट, उसका टाइम पीरियड। कहीं paintings का टाइम पीरियड डिस्कस नहीं किया हुआ है तो आप वो नहीं लिखोगे, नहीं तो आप सिंपल ये भी लिख सकते हो modern पीरियड। जिसका टाइम पीरियड नहीं लिखा है तो आप modern पीरियड भी लिख सकते हो। मीडियम आपको दो तरह से होंगे, या तो वाटर कलर होगा आपका मीडियम, paintings के लिए मैं बात कर रही हूँ, या तो वाटर कलर होगा या फिर ऑयल, ऑयल ऑन कैनवास होगा, मतलब ऑयल कलर होगा। उसके बाद लिखनी है आपको कर्टेसी और फिर आपको लिखना है डिस्क्रिप्शन। कर्टेसी मतलब जहां वो पेंटिंग इस टाइम रखी हुई है, और उसके बाद आपको लिखना है डिस्क्रिप्शन। कर्टेसी भी कई paintings की मेंशन नहीं है, जिनकी भी आपको मेंशन है वो मैं आपको अभी बताऊंगी। तो ये है हमारी फर्स्ट पेंटिंग जिसका नाम है Rama vanquishing the pride of the ocean. इस पेंटिंग के आर्टिस्ट हैं आपके राजा रवि वर्मा। पीरियड आपका मिड नाइनटीन सेंचुरी एडी। तो ये क्या हो गया आपका टाइम पीरियड। आर्टिस्ट आपको अच्छे से याद रखने हैं राजा रवि वर्मा। मीडियम आपका ऑयल ऑन कैनवस, मैंने आपको बताया था दो मीडियम है, या तो ऑयल ऑन कैनवस होगा या फिर वाटर कलर होगा। तो आपका इस पेंटिंग का मीडियम है ऑयल ऑन कैनवस। आप अगर कंफ्यूज होते हो तो आप एक बार पेंटिंग को देखोगे तो ये आपको दिमाग में अंदाजा रहेगा कि ये ऑयल कलर से बनी हुई पेंटिंग है या फिर वाटर कलर से पेंटिंग। कर्टेसी आपकी ललित कला अकेडमी। तो इस पेंटिंग के आपको कर्टेसी अच्छे से याद रखनी है क्योंकि ये थोड़ी सी अलग है। अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। This painting, Rama vanquishing the pride of ocean, shows Rama anger at the god of sea for no co-, no cooperating in his attempt to build a bridge to Lanka. अब इस लाइन में मैंने ऑलमोस्ट सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। देखते हैं इस पेंटिंग में हमें क्या बताया हुआ है, वो मैंने इस लाइन में एक्सप्लेन किया। इस पेंटिंग में दिखाया गया है कि राम जी को दिखाया गया है कि वो कैसे समुद्र के देव का घमंड तोड़ रहे हैं, क्योंकि समुद्र के देव क्या है उनके साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, कि उन्हें ब्रिज नहीं बनाने दे रहे हैं लंका तक। तो इसमें उसी सीन को दिखाया गया है रामायण के कि जब राम जी लंका तक ब्रिज बनाते हैं तो समुद्र जी उनके साथ, समुद्र देव हैं जो वो कोऑपरेट नहीं करते हैं, तो इसलिए राम गुस्से में आ जाते हैं और वो अपना धनुष उठा लेते हैं। तो इस पेंटिंग में इसी सीन को शो किया गया है। तो यही लिखा हुआ है, Rama vanquishing the pride of ocean shows Rama anger at the god of sea. Ram ji का गुस्सा दिखाया गया है गॉड ऑफ सी की तरफ, for not cooperating in his attempt to build a bridge to Lanka, क्योंकि वो उनके साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। आगे देखते हैं, the Ram picks up his bow in anger at the sea god. मतलब राम जी ने अपना धनुष उठा लिया है गुस्से में, किसकी तरफ, समुद्र के देवता की तरफ। And is ready to place an arrow at the string, और वो क्या है धनुष चलाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आगे देखते हैं, Face of Rama is shown in profile with eyes popping out. अब राम जी को हमें एक्सप्लेन करना है पेंटिंग में कैसे दिखाया गया है राम जी का फेस, प्रोफाइल दिखाया गया, मतलब हाफ फेस शो किया गया है जिसमें उनकी वन आई विजिबल है विद आईज पॉपिंग आउट। और आईज कैसे दिख रही है कि उनकी आईज क्या बिल्कुल बाहर निकली हुई हो, इस तरह से शो की गई है। The waves are shown hitting the rocks at the shore where Rama stands. और जो वेव्स दिखाई गई हैं समुद्र की, वो इतने अच्छे तरीके से दिखाई गई हैं और ऐसे दिखाई गई हैं कि वो जो राम जी जिस किनारे पे खड़े हैं उसको क्या कर रही है, बहुत तेजी से हिट कर रही है। In this painting colours are warm and gentle, mostly brown, yellow, orange tones. आप पेंटिंग के कलर को देख सकते हो, ब्राउन, येलो और ऑरेंज कलर के कलर ज्यादातर यूज किए गए हैं। आगे देखते हैं, the bolt of lightning in the dark cloudy sky is shown in this painting. आसमान में देखोगे अगर आप ध्यान से तो एक तरह बिजली दिखाई गई है, तो यही दिखाया गया a bolt of lightning in the dark cloudy sky is shown in this painting. This painting is very beautiful. ये लाइन आपको हर पेंटिंग के आखिरी में जरूर लिखनी है। तो यही होगी हमारी फर्स्ट पेंटिंग। तो अब हम देखते हैं अपनी सेकंड पेंटिंग जिसका नाम है मदर एंड चाइल्ड। इसके आर्टिस्ट हैं Jamini Roy, J A M I N I R O Y. आगे देखते हैं मीडियम क्या है इसका, वाटर कलर है और पीरियड क्या है। अब देखो इसमें आपने क्या लिखा हुआ है, modern टाइम पीरियड, मतलब इसका पीरियड एग्जैक्ट नहीं पता है तो इसलिए हमने क्या लिखा हुआ है, modern पीरियड है। डिस्क्रिप्शन देखते हैं। This is a vertical painting by Jamini Roy. The mother is holding her son with her left hand. अब इस पेंटिंग में क्या दिखाया गया है, एक तो ये पहली लाइन में मैंने बताया कि क्या है, वर्टिकल पेंटिंग है। उसके बाद इस पेंटिंग में दिखाया गया है कि एक मदर ने क्या है, अपने बेटे को पकड़ा हुआ है अपने लेफ्ट हैंड में। Face is cup shaped and eyes are elongated. अगर आप मदर के फेस को देखोगे तो वो कप की शेप का लग रहा है और उनके आईज क्या है बहुत ज्यादा लंबी लंबी शो की गई है। The child also has similar eyes with thick eyebrows. और जो चाइल्ड है उसकी भी सेम ऐसी आईज दिखाई गई है और आईब्रोज क्या दिखाई गई है, बहुत ज्यादा थिक दिखाई गई है। Mother head is tilted towards the sun. Mother का जो हेड है वो सन की तरफ झुका हुआ है। आगे देखते हैं, the mother is wearing a sari. Mother ने एक साड़ी डाली हुई है। On one side we can see a plant like structure. अब मदर के एक साइड पे अगर आप देखोगे तो एक प्लांट जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। Both mother and child are decorated with ornaments. दोनों ने बहुत सुंदर ऑर्नामेंट्स डाले हुए हैं। There is a small bun at the top of child head. अब आप चाइल्ड के हेड को देखो, उसके ऊपर एक छोटा सा बन दिखाया गया है। Earthy colours are used in this painting. अब इस पेंटिंग में ज्यादातर अर्थ से जुड़े हुए कलर यूज किए गए हैं, जैसे कि mostly green, yellow, red, grey colour को इस पेंटिंग में यूज किया गया है। This painting is very beautiful. तो यहीं खत्म होती है हमारी ये वाली पेंटिंग भी। तो अगर आपको इन किसी भी पेंटिंग के या पूरे notes चाहिए तो, तो प्लीज आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको notes भी प्रोवाइड कर दूंगी। तो अब हमारी नेक्स्ट पेंटिंग है हल्दी ग्राइंडर्स। इसका नाम क्या है, हल्दी ग्राइंडर्स। आर्टिस्ट है इसकी अमृता शेरगिल। फिर टाइम पीरियड देखा हुआ इसका 1940। अब हम देखते हैं मीडियम क्या इसका, ये भी ऑयल पेंटिंग है तो ऑयल ऑन कैनवास आपको लिखना है। कर्टेसी इसकी national gallery of modern art new Delhi. तो अभी जिस पेंटिंग, अभी हमारी लास्ट पेंटिंग थी उसकी कर्टेसी हमें मेंशन नहीं थी बुक में, इसलिए मैंने आपको नहीं बताई है। तो कर्टेसी इस पेंटिंग की क्या मेंशन है, national gallery of modern art new Delhi.
ये वाली चीज आपको अच्छे से याद रखनी है क्योंकि ये बहुत ज्यादा important होती है। तो अब हम देखते हैं इस पेंटिंग के डिस्क्रिप्शन को। The whole painting represents an actual setting of a village household. अब इस पेंटिंग में क्या दिखाया गया, एक तरह से पूरी पेंटिंग में एक तरह से विलेज हाउस होल्ड मतलब जो गांव के घर होते हैं उन चीजों को दिखाया गया है। The women are sitting and grinding haldi in a traditional way. तो क्या दिखाई गई है, दो वुमेन्स दिखाई गई है, वो बैठी हुई है और हल्दी क्या कर रही है, ग्राइंड कर रही है, पीस रही है एक ट्रेडिशनल वे, मतलब पुराने जमाने की तरह। आगे देखते हैं, it shows women doing a routine of grinding haldi और कॉमन स्पाइस। तो यही लिखा हुआ है पेंटिंग में क्या दिखाया गया है, वुमेन अपना डेली रूटीन वर्क कर रही है हल्दी को पीसने का, जो कि क्या है, एक कॉमन स्पाइस है, मतलब जाना माना मसाला है। आगे देखते हैं, here we see the view through two tree trunks that frame the main figure to bring them into focus. अब अगर आप पेंटिंग को ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मेन पेंटिंग का जो फ्रेम क्या दिखाया गया हमें, एक तरह से टू ट्री ट्रंक्स ही तो पेंटिंग का फ्रेम है। दो पेड़ के जो ट्रंक्स हैं उनके बीच में से ही हमें पेंटिंग विजिबल है, उन्हीं के बीच में तो दो औरतें बैठी हुई हैं, तो मतलब वो क्या हो गया, एक तरह से फ्रेम का काम कर रही है। आगे देखते हैं, the heads of two womens are covered and faces are dark. अब दोनों वुमेन्स के हेड क्या है, वो कवर्ड है और उनके फेसेस क्या दिखाए गए हैं, बिल्कुल डार्क दिखाए गए हैं। There is a young girl sitting next to them helping them out. मतलब एक यंग गर्ल बैठी हुई है जो उनसे बिल्कुल आगे बैठी हुई है, मतलब उनके बिल्कुल आगे बैठी हुई है और वो क्या कर रही है, उनकी काम में मदद कर रही है। One more head is visible but it is not clear. अब पीछे की साइड आप पेंटिंग में देखोगे तो एक और चेहरा मतलब सिर दिखाई दे रहा है लेकिन वो अच्छे से क्लियर नहीं है। आगे देखते हैं, colours use in the paintings are earthy with intense red, brown, yellow and green. अब इस पेंटिंग में भी अर्थ से रिलेटेड कलर यूज किए गए हैं, ज्यादातर red, yellow, brown, green colour का यूज किया गया है। This painting is very beautiful. तो चलिए अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग जिसका नाम है मदर टेरेसा। इसके आर्टिस्ट है एम एफ हुसैन, मीडियम है वाटर कलर और टाइम पीरियड है 1997 एडी। तो अब इस पेंटिंग में बच्चों को जनरली पता नहीं चलता उन्हें क्या एक्सप्लेन करना है, इतने अच्छे से उन्हें पेंटिंग समझ में नहीं आती है, तो इसलिए हम बिल्कुल इजी मेथड से इस पेंटिंग को करने की कोशिश करेंगे। देखते हैं डिस्क्रिप्शन को इस पेंटिंग के। मैं आपको मैक्सिमम कंटेंट बताऊंगी इस पेंटिंग में आपको क्या लिखना है, फिर भी अगर आपको लगता है कि ये कम है तो आप इसी को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। देखते हैं, this painting shows a faceless figure with a blue bordered white sari that was worn by Mother Teresa. इसका मतलब क्या है, इस पेंटिंग में क्या दिखाई गई है, एक फेसलेस फिगर मतलब जिसका फेस हमें शो नहीं किया गया, with blue bordered white sari मतलब जिसने व्हाइट कलर की साड़ी पहनी हुई है जिसका बॉर्डर क्या है, ब्लू कलर का है। ये आपको जरूर लिखना है कि ब्लू बॉर्डर्ड व्हाइट साड़ी है that was worn by Mother Teresa, जिसको किसने पहना हुआ है, मदर टेरेसा ने। तो इस पेंटिंग में ये शो किया गया। This the mother is posingly sitting under the pavilion of a church. तो अब ये मदर है वो बैठी हुई है एक चर्च के पंडाल में, ऐसा हम सपोज कर रहे हैं, पक्का नहीं पता, लेकिन ऐसा लग रहा है पेंटिंग को देख के कि मदर कहाँ पे बैठी हुई है, एक चर्च के पंडाल में।
आगे देखते हैं, the artist has divided the painting in by two yellow lines. अब आप देख सकते हो एक तरह से इस पेंटिंग में दो बड़ी बड़ी येलो कलर की लाइंस दिखाई गई हैं। तो आर्टिस्ट ने येलो लाइंस को किस लिए यूज किया है? पेंटिंग को डिवाइड करने के लिए। आगे देखते हैं, a sick person is on her lap, मतलब उसकी गोदी में क्या लेटा हुआ है? एक सिक पर्सन लेटा हुआ है। There is one more sari covered head behind the mother side, almost similar but without the blue border. अब आप पेंटिंग को ध्यान से देखो, जो मदर टेरेसा बैठी हुई है उनके पीछे ही एक और साड़ी का वो दिखाया गया, एक तरह से साड़ी शो की गई है। इसमें क्या दिखाया गया? एक साड़ी कवर्ड हेड दिखाया गया behind the mother side, mother के हेड के पीछे, ऑलमोस्ट सिमिलर, जो बिल्कुल सेम सेम दिख रहा है, लेकिन वो जो साड़ी है उसके ऊपर ब्लू बॉर्डर नहीं है। इसलिए मैंने आपको कहा था कि पहले याद रखना है कि मदर टेरेसा की साड़ी पे क्या है, ब्लू बॉर्डर है, और जो पीछे जो एक और हेड दिख रहा है उस पर जो साड़ी पहनी हुई है उसके ऊपर without the blue border. The sick man is painted with red colour. जो सिक मैन है वो कौन से कलर से पेंट किया गया है? रेड कलर से पेंट किया गया है। Black colour is use in this painting. अब इस पेंटिंग में बहुत ज्यादा ब्लैक कलर का यूज किया गया है। On the left side a naked infant orphan is held by her. अब लेफ्ट साइड में क्या दिखाया गया है? एक छोटे बच्चे को दिखाया गया है जो कि क्या है, अनाथ है। ऑर्फन का मतलब अनाथ, इज हेल्ड बाय हर। वो भी उन्होंने किसने पकड़ रखा है? मदर टेरेसा ने ही पकड़ रखा है। तो यही इस पेंटिंग में शो किया गया है। आपको लास्ट में लिखना है this painting is very beautiful. तो देखते हैं अपनी लास्ट पेंटिंग को जिसका नाम है द वल्चर। आर्टिस्ट हैं इसके कमलेश दत्त पांडे। कमलेश दत्त पांडे, आप स्पेलिंग अच्छे से देख लीजिए। मीडियम है आपका ऑयल ऑन कैनवस और टाइम पीरियड क्या है 1980। अब हम देख लेते हैं इस पेंटिंग के डिस्क्रिप्शन को। This painting shows a beautiful scene with a lifeless lady hanging from a rope suspended from above the ground with the neck. मतलब क्या है, इस पेंटिंग में दिखाई गई है एक लेडी शो की गई है जिसको क्या उसकी गर्दन से ऊपर बांधा हुआ है और उस लेडी, वो लेडी क्या लाइफलेस है, मतलब मर चुकी है वो, और उसे गर्दन से क्या किया हुआ है, टांगा हुआ है। इस पेंटिंग में ऐसा शो किया गया। अब इस पेंटिंग को दिखाने का थीम क्या है मैं आपको पहले बता देती हूँ। इस पेंटिंग में एक तरह से डाउरी मतलब वो दहेज की मांग के लिए बताया गया है कि मतलब कैसे मेल डोमिनेटेड सोसाइटी होती है, वो वुमेन को तंग करती है कि वो अपनी फैमिली से क्या लेके आए और ज्यादा से ज्यादा पैसे लेके आए। तो इसलिए उस वुमेन को क्या किया गया, टांगा दिख गया और एक साइड में वल्चर दिखाया गया जो किसको शो कर रहा है, वो क्या कर रहा है, वो लेडी के गले से वो निकाल रहा है, उसका आखिरी ऑर्नामेंट भी निकाल रहा है। तो यही इस पेंटिंग में शो किया गया है। वल्चर को मेल की तरह शो किया गया कि वो वुमेन से क्या करते हैं, सब कुछ छीन लेते हैं। तो यही इस पेंटिंग में हमें शो किया गया। तो हम इंग्लिश में देख लेते हैं एक तरह से, मैंने आपको हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। Her hands and feet are tied and fire is under her feet. उसके हाथ हैं और पैर हैं दोनों क्या हुए हैं, बंधे हुए हैं और उसके बिल्कुल शरीर के नीचे क्या लगी हुई है, आग लगाई हुई है।
The vulture is pulling her last ornament. Vulture क्या कर रहा है, उसके लास्ट ऑर्नामेंट को भी खींच रहा है। Before she turns to ashes, जब तक वो राख ना बन जाए तब तक उसके आखिरी लास्ट ऑर्नामेंट को भी वो खींच रहा है। The table at which the vulture is sitting has a box of ornament. और जिस टेबल में वल्चर बैठा हुआ है उसके साइड में क्या दिखाया गया है, एक बॉक्स दिखाया गया है जो भी किससे भरा हुआ है, ऑर्नामेंट से। The vulture shows in this painting is personification of greed for dowry and suppression of women for extracting more and more money from her family in the name of dowry. अब इसका क्या मतलब है, इस सारे का वही मतलब है कि वल्चर किस तरह से दिखाया गया है, एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी की तरह जो वुमेन से क्या कर रही है, वो दहेज मांग रही है और वुमेन को क्या करा हुआ है, टांगा हुआ है और उसे कहा गया है कि वो ज्यादा से ज्यादा पैसे लेके आए अपनी फैमिली से, किसके नाम पे, दहेज के नाम पे। Like a cruel animal the male dominated society is inhuman towards the female. जैसे कि एक क्रूअल एनिमल वल्चर दिखाया गया है, ऐसी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी भी ऐसी औरतों की बिल्कुल मतलब सम्मान नहीं करती है, वो इनह्यूमन है टुवर्ड्स द फीमेल। आगे देखते हैं, the background is shown with blue black colour का बैकग्राउंड दिखाया गया है। और आपको लास्ट में यही लिखना है कि this painting is very beautiful. तो मैं होप करती हूँ आपको आज की सारी paintings अच्छे से समझ आई होंगी। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दो और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.